तो अगर लोग अपनी Crow movie का first look आ चुका है और वो बहुत लोगों को पसंद नहीं आ रहा जहां हुआ क्या कि अगर OG superhero fan हो तो तो मैं Crow franchise के बारे में पता ही होगा 1994 में ये शुरू हुई ये franchise एक supernatural comic book superhero पे inspired है जहां पे अपना hero wrongfully मर जाता है और फिर उसे Crow की powers के साथ एक नया जीवनदान मिलता है लेकिन इस बार उसे एक heightened senses and skills markmanship की powers भी मिलती है जहां इसकी सबसे पहले movie काफी tragic रही अपने Brandon Lee, Bruce Lee की भाई बेटे एक accident में शूटिंग के दोरान में उनका ने धन हो गया लेकिन जो legacy वो छोड़के गए वो आज भी हमारे साथ है जिसका बहुत सालों बाद एक remake बनने जा रहा है डारेक्ट अपनी original movie का remake ही है जिसमें star कर रहे है Bill Skarsgard जिसका first look कुछ ऐसा दिखता है और वो पूरे tattoos or two's से भरे हुए है जो कि mood कुछ अच्छा लोगों को appeal लहीं कर रहा है क्योंकि ये emo वाला दौर ना spider man 3 के साथ ही मर गया था खैर movie release हो रही है जून साथ को जिसके लिए मैं तो बहुत ही excited हूँ and maybe इस franchise से जुड़ी हुई बाकी movies भी देख लूँ खैरूं की रिटिंग को थी बुरी